हट कारदोगी साथ-छे-शाथ साल को हमारा गुरू बुरुन है हमारे हिंदू धर्म की मरियाद आà है कि जब हम घर से बाहर निकलें तो हमारे सरपर बस्त्र होना कथा सत्जंग-पांडाल-कीरतन-मंदर में से जाएं तो सरपर वस्त्र होना है सब्सक्राइब होना कि हम नहीं कह रहे हैं यह हमारे व्एध कहते हैं कभी मेरी बहनाओस है है सर से वस्त्र उतार के हमारी खुब्सूरती नहीं होती कभी शंगार से विटू पालर से हमारी खूपसूरती नहीं है हमारी खूपसूरती है हमारे आच्रण हमारी खूपसूरती है हमारी संस्कृती हमारी खूपसूरती है हमारे परवार का नाम अच्छा हो कि उनकी बिटिया है वड़े ही संस्कार की है उनकी बहनजी हैं वड़े ही संसकार की हैं उनकी पतनी हैं वड़े संसकार की हैं तो हमारी फूब सूरती कभी आप सोचो कि हम लीटू पालर जाएं च्छमा करना मैं आपका भाई हूं अगर कोई सब्द आपको गलत लगे जब मैं व्यास पीड से उत्रूं आप उत्तर कर सकत खून हमारी खूपसी टू प्b नहीं हैं हमारी खूपसूरती सरसे वश्च व्तायर के फैसन में भूमना नहीं है हमारे दूसरे धर्म को देखो QU ब offense आगर हमें कि मार देगा कोई गम नहीं हम गुविंद के चलड़ अपने प्राड़ों को देदेंगे हमें बिल्कुल कोई भी आपती नहीं हमारे दूसरे धरम को देखो कि समझ गए होगे कि कहने की ज़रुरत नहीं है कि सिर्प आखें खुली होंगी कि खुली होंगी अंकें उम्मियों पर भी क्या होगी जाली विल्कुल महराज अगर बहनाओ मेरी बात को तुमने गांठ बांध लिया तो कभी जीवन में याद करोगी हमारा भाई आया था वहती ही अच्छे सब्द कह रहा था पहले जो गांवों में दर्जी हुआ करते थे नहीं अगर घरजी ने थोड़े बहना कपड़ा हूचे कर दिये तो कहते थे भी हम तो लेके जाएंगे निए तो दूसरे बना के देख यह कहगा मांग के पहन के आया है पकड़ अपने इतने ओचे कर दिये मेरे भेन और भाईयो एक बिलांद उची हो जाए तो फैसन एक फिट उची हो जाए तो फैसन गोंटूओं पे से फट जाए तो फैसन पीछे से फट जाए तो फैसन मेरे तो समझ में नहीं आता इस देश का हाल क्या हो रहा है क्या बताऊं जमाने की हालत कुछ कहने में आता नहीं है बेहना फैसन की हो गई दिवानी पेंटें पेहनन लगी मरदा दी बेहना फैसन की हो गई दिवानी पेंटें पेहनन लगी मरदा दी हबी कटवार कटीले सर्म आँखों में आता नहीं है क्या बताऊं जमाने की हालत कुछ कहने में आता नहीं है जांसी की वो लक्षमी बाई अंगरेजों से की थी लड़ाई ये क्या चलाएंगी अब तलवारे उल्टा पलू समलता नहीं है अब ये क्या उठाएंगी अब तलवारे उल्टा पलू समलता नहीं है अभी देहात में जाके देखो जेट जी आगे सुसुज जी जागे जैसे हमारी बैठीन देखो एक पत्नी परिक्षप्र अच्छा एक बात बता हो कि हमने कोई सब्द घलत वोलाएं इसमें जी बता है हमारे घर की मर्यादा वही है कि सबसे पहले भोजन बने माता इसलान करके भोजन बनाएं सबसे पहले भोव लगाएं तेकी एक इस्ट सबका होता है के अहें के दिश्फ कोटी तेहीं करूड में है महाराज कि अजुत कि हमने पता कि पता गाहरा और तेटीश कोट अकеци отметut प्रकार कोuteia कोट लिखा हुआ है कोट मानी प्रकार कुछ बसु है जंद रसूर यह न वतारे अब 33 प्रकार के देवी और देवता हैं कि इन में से एक सबका होगा को कोई कृष्ण को मानता होगा को राम को को हनुमान जी को को बाला जी सरकार को बाबा मोहर राम को सबका एक जादा प्रिया हो कोई सेरा वाली मां को मांती होगी एक सबका प्रिया होगा सम्मान सबको देती है पर एक को जादा मांगा जैसे मां के चार बेटे होते हैं न को बेटा तुचार है पर या छोटे को मानेगी या बड़े को बीच बारे तो कोंसे जंगल से उठके च बराबर तो मानी नहीं सकती हमें पता है तो 33 प्रिकार के कोट देवता हैं उनमें एक इस्ट होता है सुबह उठो इसना न करो उस इस्ट को भी नमन करो और सबसे पहले जो भी कुछ बनाओ पहले उस इस्ट का भूग लगाओ और जो प्रिसाद रखा एक रोटी थोड़ा सा हलुआ जो भी कुछ बना दसमेंट महारत हो जहां पूजा करती हो रोटी में रोठी रख दो सबजी में सबजी मिला दो वो हो गया भगवान का प्रिसाद उसे खाओगे बच्चों की बुद्धी सांत होगी तुमारी बुद्धी सांत होगी घर में कले कले सब्सक्राइब को लगो या न लगो रादे कर से पहले हमारे अगनी देव साथ्ची जो हमारे वह उदर के लिए बोजन तयार करते हैं थोड़ा गनी देव को भी दान कर दो बनाते सब्सक्राइब और जिस घर में ध्यान लगना जिस रसोई के अंदर ही नहीं होता है वो रसोई भूतों का बास होती है वह भूत बोजन करते हैं अगर आपके लिए आपती ना हो तन में दो चार नहला ऐसी जिन पर प्रे तांत है कि हमारे गुर्देव धिरेंद्र कुमार सास्त्री जो है उनकी तरह दो चार सर पटकने लगेंगी इतनी मेला क्यों माराज कारण किया है कि हमारी रसोई जिस समय पने उस रसोई में जी जरूर होना चाहिए पहले तवे पर थोड़ा घीका छीटा लगाए उसके बाद हम को मांदोस का नाम लेके प्रभू हमारे इस रसोई की रक्षा की लिए तुमारे लिए प्रसाद तैयार कर रहे हैं उस रसोई का जो आंसा है उस रसोई का जो कड़ है कोई भूत प्रेत आत्मा नहीं खीचेगी वह मारा भोजन सुद्ध होगा उसे खाके हमारे सुरीट को प्रते काहार में लेगे हैं को अध्रते कर शुद्ध में छीडाक चल ली औरस एपनाए हैं अभी हमारे है कि प्रिक्षट महाराज कह रहे ते कि हमारे पडुशी कह रहे थे खाना बनाने के लिए मैंने का कथा वी कह रहे हैं और कथा प्लाइफे तो बढ़ी सरम की नहीं है हमारे घर बन जाएगे क्यों बन जाएगे क्या बना रहे हो मैंने की हमारा तो अटूबा मामला जो भी कुछ है गोविंदरादे नमकर मिर्च डाल लो और बना लो वहिया और उसी में थोड़ा सा खा रहे हो पानी डाल लो एक गलास एक वार में ले लो खाओ गोविंदरादे महाराज पूरी मार्केट में लाएं फिरे क्या खाओगे इच्छी नहीं बिरकुल देखते ही आतले लोगो देखते ही ये पर जाकता है और आश्रापा है खाले ही मारा है और जो आपने में सपनको समंसकार नहीं देंगे यह और हमिले था कि अफिन हमारी नाक तो हम अपने बच्चों को ऐसे संसकार दें शुरू से भक्ती लाइन में डालें गलत आचरों से उनको बचा के रखें गलत संगती से बचा के रखो अच्छे संसकार दो बिडिया हो बेटा हो पड़ाओ लिखाओ और बस अच्छा भोजन उने कराओ जिससे कि हमारा मन तामसी ना बने अगर आम भोजन गलत करेंगे जैसा खाओ अन वैसा होगा मन और जैसा भी योगे पानी वैसी होती चली जाएगी बाड़ी चित जनपावक गगन समीरा पंच तत्व मिल बना सरीरा शिर्प पांच शरी पांच तत्तों से शरीर बना है और पांच तत्त्तों में ही म दीन हो जाता है यां तमें